नमस्कार दोस्तों, Readytoguide चैनल पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मैंने काफ़ी समय से आपके कमेंट्स का रिव्यू नहीं दिया, तो मैं आपके कमेंट्स का रिव्यू दूंगा, किन किन निवेशकों को पैसे मिले हैं उसकी जानकारी भी दूंगा। दोस्तों साथ ही साथ फिक्स डिपॉजिट यानी कि एफडी करने वालों के लिए क्या खबर है, क्या उनको पैसे मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं, उसकी भी जानकारी दूंगा। साथ ही साथ दोस्तों, उत्तर प्रदेश में Pacl निवेशकों का डाटा आया है, तो क्या डाटा है यूपी वालों के लिए, उसकी जानकारी भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आप समझ पाएँ कि Pacl का डाटा क्या है और एफडी वालों को पैसे मिल रहे हैं तो कितने मिल रहे हैं, सारी कवर करने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर आप हमारी बात का जवाब नहीं देते हैं, आप हमारी बात का जवाब नहीं देते हैं, क्योंकि आपको पता है दोस्तों यूट्यूब पर सिर्फ एक, सिर्फ एक ही ऐसा चैनल है जो कि आपके कमेंट्स के आधार पर आपको वीडियो बनाकर देता है और आपकी सारी बातें जो भी आप पूछना चाहते हैं मैक्सिमम बातों का जवाब आपको देने की पूरी कोशिश की जाती है। वहीं बात करते हैं दोस्तों आपके कमेंट्स की, तो सबसे पहले आपके कमेंट्स देखेंगे और उसके बाद बाकी चीज़ें हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं दो दिन पहला कमेंट्स है सैयद मुस्तफ़ा का, बोल रहे हैं कि मुझको एक हज़ार निन्यानवे रुपये ही मिले हैं, रसीद भी भेजी थी, तो इनका एक हज़ार निन्यानवे रुपये का पेमेंट आया है। नेक्स्ट कमेंट देखेंगे यहाँ पर कि कल मेरे अकाउंट में आठ हज़ार सौ रुपये आए हैं Pacl के, तो यहाँ पर भी पैसे मिले हैं इनको। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं राम नैन जी का कमेंट है कि सर मेरे तेरह हज़ार था, पूरा पैसा आ गया, हमने दो रसीद लगाई लगाए थे सूरत से रामनेश, तो इनकी दो रसीदें थीं, तेरह हज़ार रुपये इनके आए हैं, जो कि इन्होंने दो रसीदें भी लगाई थी। नेक्स्ट कमेंट यहाँ पर आप देख सकते हो मुकेश कुमार जी का कमेंट्स है, दो दिन पहला कमेंट्स है और इन्होंने क्या कमेंट्स किया कि मेरे दस हज़ार चार सौ बीस की एफडी थी जो मेरे को कल दस हज़ार चार सौ उन्नीस रुपये आई है, पर मेरी और भी छोटी किस्त थी जो अभी तक पैसा नहीं मिला है, जो कि दस हज़ार से कम है। तो कहने का मतलब है दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि किसी की एफडी है, फिक्स डिपॉजिट है, उसको पैसा नहीं मिल रहा है। आपके सामने ये कमेंट्स है, देख सकते हो मुनीष कुमार जी यहाँ पर है, दस हज़ार चार सौ बीस की एफडी थी, दस हज़ार चार सौ उन्नीस आए हैं। तो हालांकि इनको दस हज़ार चार सौ बीस ही मिले हैं, क्योंकि एक रुपया ऑलरेडी पहले ही ट्रांसफ़र कर दिया जाता है जब आपको पैसे भेजने होते हैं सेबी कमेटी की तरफ से। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो अब ये नहीं कहा जा सकता कि एफडी वालों को पैसे नहीं मिल रहे हैं। अगर किसी की एफडी है, उसकी एफडी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अगर सही है, सारे दस्तावेज सही हैं, कोई मिस्टेक नहीं है, लैंड अलॉटमेंट का कोई इशू नहीं है, तो फिक्स डिपॉजिट वालों को भी बराबर पैसे दिए जा रहे हैं जैसे आरडी वालों को मिल रहे हैं। नेक्स्ट कमेंट यहाँ पर देख सकते हो विशाल जी का कमेंट है कि सर हमारे आठ कस्टमर के बैंक खाते में पैसे आए आ गए हैं, कुछ लोगों के कम आए हैं तो क्या करें। तो देखिए जिन लोगों को कम है तभी तो कोई समाधान तो नहीं हो सकता है, पर क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बताने का ये सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि धीरे ही धीरे सही पर निवेशकों के पैसे धीरे धीरे मिल रहे हैं। नेक्स्ट कमेंट है रुस्तम खान जी का। रुस्तम खान जी बोल रहे हैं, एक दिन पहला कमेंट है कल का, कह रहे कि चौदह हज़ार चार सौ रुपये आने चाहिए थे लेकिन आठ हज़ार तीन सौ निन्यानवे मिले हैं, तो काफ़ी कम पैसे मिले हैं इनको, और किस वजह से कम मिले हैं इसका कोई रीज़न जो है सेबी ने नहीं बताया है, तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है।
सेबी को ये ज़रूर बताना चाहिए कि अगर किसी को पैसे कम मिल रहे हैं तो किस वजह से मिल रहे हैं। वही मोहम्मद शहजाद जी का कमेंट्स है कि सर तेरह हज़ार दो सौ रुपये जमा है और आठ हज़ार दो सौ उनचास मिले हैं, तो इनको भी कम है। और दूसरा इन्होंने कहा है कि दस हज़ार तीन सौ अस्सी में से पाँच हज़ार एक सौ उनतीस मिले हैं, जबकि रसीद सब लगाई थी। यानी कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इनकी दो Pacl की बॉन्ड थे, एक में इनको तेरह हज़ार दो सौ जमा किए थे, आठ हज़ार दो सौ उनचास मिले, और दूसरे में दस हज़ार तीन सौ अस्सी थे जिसमें इक्यावन सौ उनतीस रुपये मिले। तो दोनों ही इनकी जो पॉलिसी है दोनों में ही कम पैसे मिले हैं, जो कि एक बहुत बड़ा इशू है। अगर ऐसे सभी निवेशकों के धीरे धीरे कम पैसे मिलेंगे तो यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलने वाला है। और यहाँ पर नेक्स्ट है काजल अर्थ आइडिया का, यहाँ पर कह रहे हैं कि मेरे चौंतीस हज़ार सात सौ में से सिर्फ नौ सौ चौरासी रुपये मिले हैं। अब हो सकता है कि चौंतीस हज़ार सात सौ रुपये आपने जमा किए या किस तरीके से मिले हैं, तो नौ सौ चौरासी मिले हैं, इसका कोई रीज़न नहीं है कि क्यों कम मिले हैं। वहीं बंसल दिवाग जी का कमेंट्स है कि सर मेरे छः हज़ार पाँच सौ रुपये हैं और मुझे पाँच हज़ार दो सौ रुपये मिले हैं, जो कि इनके भी कम से कम आप मान कर सकते हैं हज़ार बारह सौ रुपये के आसपास कम देखने को मिले। नेक्स्ट कमेंट है यहाँ पर एक दिन पहला है, ये भी इनका कह रहे हैं कि तेरह हज़ार आठ सौ रुपये थे पर मुझे छः हज़ार आठ सौ निन्यानवे रुपये आए हैं। वहीं दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर है दयाराम त्रिपाठी जी का कमेंट है कि सर जी मेरे नाम डेज नारायण त्रिपाठी है, ये इनका नंबर है। बॉन्ड की अमाउंट छः हज़ार के पास थी, Pacl ने मुझे पंद्रह सौ उनतीस रुपये भेजे हैं और किस लिए और कितने कम पैसे क्यों भेजे हैं, छः हज़ार में से सिर्फ और सिर्फ पंद्रह सौ उनतीस रुपये। तो आप देख सकते हो दोस्तों निवेशकों को जितने भी पैसे मिल रहे हैं काफ़ी ज़्यादा कटकटा के मिल रहे हैं। नेक्स्ट कमेंट यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर है कि छः हज़ार छः सौ चालीस थे और पंद्रह सौ उन्नीस रुपये आए, तो यहाँ पर भी कम इनको पैसे देखने को मिले। नेक्स्ट कमेंट यहाँ पर आप देख सकते हो क्रेजी विशाल गेमिंग का है कि मेरे दस हज़ार चार सौ बीस का पेमेंट आ गया, तो बहुत बहुत धन्यवाद जिन निवेशकों के पैसे आ रहे हैं, दस हज़ार चार सौ बीस इनके पैसे आए हैं। वहीं आगे देखेंगे तो यहाँ पर आपको गोरखन प्रजापति जी का कमेंट देखने को मिलेगा, तेरह हज़ार आठ सौ रुपये Pacl में जमा किए थे लेकिन अकाउंट में छः हज़ार आठ सौ निन्यानवे ही आए। अब इनके भी शॉर्ट अमाउंट आया है। अब ये कम पैसे किस लिए आ रहे हैं दोस्तों, इसका कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि कोई भी रीज़न जो है यहाँ पर बताया नहीं गया है। तो बहुत सारे कमेंट्स हैं, कमेंट्स में देखकर ही मैं आपको बता रहा हूँ कि किन किन को पैसे मिल रहे हैं, तो आप देख सकते हो, क्योंकि ये जो जितनी भी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ ये बिल्कुल सही है। अब दोस्तों बात ये करेंगे कि जो मैंने आपको बताया था इसके साथ साथ नई खबर क्या है। तो आपने देखा था जैसे कि मैंने आपको कल अपडेट कर दिया था, दो अपडेट मैंने बताई थी कि पूरे भारत के अंदर आपको दो जगह धरने प्रदर्शन देखने को मिलेंगे। एक तो पूरे भारत में जितनी भी राजधानी है वहाँ पर आपको Pacl के कार्यकर्ताओं द्वारा प्रदर्शन देखने को मिलेंगे। वहीं आपको दोस्तों एक और जानकारी दे दूं, यहाँ पर इस प्रदर्शन के साथ साथ ये जो प्रदर्शन जो भी किए गए थे ये ऑल इन्वेस्टर सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन संगठन के द्वारा किए गए थे। Pacl पीड़ित निवेशक इनको जल्द से जल्द पैसा मिल पाए उसी के लिए ये काम किया जा गया था। हालांकि दोस्तों Pacl कंपनी संपूर्ण भारत में सन उन्नीस सौ तिरासी से चल रही थी और 22 अगस्त 2014 पर चौदह को इसमें प्रतिबंध लगा दिया था और इसका जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है और इसमें जो कि 2016 को कोर्ट रिटायर्ड जज RM Lodha की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है, जो कि प्रॉपर्टी बेचकर निवेशकों का पैसा दे रही है। आदेश होने के छः वर्ष से अधिक हो जाने के बावजूद भी भुगतान नहीं हो पाया। पंद्रह हज़ार का भुगतान है वो भी शॉर्ट हो रहा है, मतलब उतना पैसा नहीं मिल रहा है। वहीं सरकारें इस मामले में ध्यान नहीं दे रही हैं, इसीलिए दोस्तों ये प्रदर्शन किया गया ताकि जो सरकार है उनका ध्यान इस ओर खींचे और वो इस पर गंभीरता से विचार करके निवेशकों का पैसा जल्द से जल्द दिलाएं। अब दोस्तों जहां मैंने आपको बताया था कि उत्तर प्रदेश का एक डेटा रिलीज हुआ है, डेटा क्या है यहाँ पर आप देख सकते हो। उत्तर प्रदेश में एक करोड़ बीस लाख जो है निवेशक हैं, आप देख रहे हो कितनी बड़ी बात है। वहीं दोस्तों पूरे भारत में पाँच करोड़ पिचासी लाख के आसपास बताए जाते हैं कि इतने निवेशक हैं, जिसमें एक करोड़ बीस लाख जो है यूपी। ऐसे में दोस्तों बहुत से ऐसे एजेंट थे जिन्होंने अभी कुछ समय पहले आत्महत्या करने की कोशिश की, क्योंकि उन पर इतना ज़्यादा प्रेशर था निवेशकों का, लोगों का जो उन्होंने पैसा जमा किया है कि वो उनको नहीं मिल पा रहा है। तो यहाँ पर लोगों की काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी है और इसी नाराज़गी को देखते हुए जब ये समस्या एजेंटों के गले की फांस बन चुकी है, एजेंट काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में है। एजेंट सबसे ज़्यादा परेशान इसलिए हैं क्योंकि एजेंटों ने निवेशकों का मोटा पैसा इस कंपनी में लगवा रखा है। उनचास हज़ार सौ करोड़ रुपये कोई छोटी मोटी रकम नहीं होती है दोस्तों, बहुत बड़ा पैसा है ये। और ये पैसा नहीं मिलने के कारण ही ये जितने भी हैं हड़तालें या जितने भी प्रदर्शन है वो आपको देखने को मिल रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। पर यहाँ पर फिर से यही कहा गया है कि प्रॉपर्टी बेचकर ही निवेशकों का पैसा लौटाया जाएगा, पर ये पैसा कब तक लौटाया जाएगा ये भी एक गंभीर समस्या बनी हुई है। तो दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आपको समझ आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।